नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी अजमेर शरीफ या कह सकते हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह को तो जानते ही होंगे। ये जो दरगाह है ये भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में ये प्रसिद्ध है और लोग यहाँ पर जाते हैं, यहाँ दर्शन करने जाते हैं। कला संस्कृति के दृष्टिकोण से भी इस दरगाह का अपना एक महत्व है और इसी कारण से क्या है कि ये देश दुनिया में प्रसिद्ध है। लेकिन अब ये जो दरगाह है एक बार फिर से चर्चा का विषय बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? तो एक मामला सामने आया है जिसमें ये कहा गया है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ये दरगाह नहीं है बल्कि एक मंदिर है और इसी चर्चा के कारण इस समय ये पूरे देश दुनिया में ये जो खबर है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे जिसमें ये कहा गया है कि ये जो दरगाह है ये मंदिर है और अजमेर दरगाह को मंदिर घोषित करने के लिए ही हिंदू सेना ने कोर्ट में याचिका दायर किया है, जिसके बाद से क्या है कि एक तरह से मुस्लिम जो समुदाय है उसमें आक्रोश फैल गया है। इस कारण से ये मुद्दा इस समय खास तौर पे चर्चा का विषय बना हुआ है। तो आज के एपिसोड में इसी मुद्दे को हम जानने समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो अजमेर शरीफ जो दरगाह है क्या ये एक मंदिर है और इससे जुड़े हुए जो विभिन्न बिंदु हो सकते हैं, इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हो सकते हैं, इससे जुड़े हुए जो ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य हो सकते हैं, जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है इनके बारे में, सूफी संप्रदाय के बारे में और अपने देश में जो ख्वाजा साहब अधिनियम 1955 है या फिर पूजा स्थल अधिनियम 1991 है, ये सारे बिंदु होंगे जिन पर हम संक्षिप्त रूप से चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं एक एक करके सभी बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर ये न्यूज है क्या, ये समाचार है क्या। तो देखिए, इसके लिए हम एक न्यूज आर्टिकल लेते हैं। न्यूज में ये कहा गया है, Hindu Sena in court to declare Ajmer Dargah a temple sparks outrage. देखिए, जो न्यूज हमने बोला कि अजमेर जो शरीफ की जो दरगाह है, ख्वाजा मोइनुद्दीन जो चिश्ती है, इनकी जो दरगाह है उसको मंदिर घोषित करने के लिए हिंदू सेना ने कोर्ट में याचिका दायर की है और इस याचिका के दायर करने के बाद एक तरह से कहें तो मुस्लिम समुदाय और यहाँ पर जाने वाले जो लोग हैं उनके बीच में आक्रोश देखने को मिल रहा है। इसी कारण से ये जो न्यूज है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह ये देखने को मिल रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि क्या जो ये कह सकते हैं कि दावा किया गया है कि ये जो दरगाह है ये पहले यहाँ पर महादेव का मंदिर था, संकट मोचन कहें तो महादेव का मंदिर था। ये जो दावा किया गया क्या ये सत्य है और इस पर आने वाले समय में क्या फैसला होने वाला है कोर्ट में, क्या इस पर कह सकते हैं कि डिसीजन आएगा, ये सारे जो मुद्दे हैं ये कह सकते हैं कि अभी भी आ, आ, क्लियर नहीं है और इस पर आगे देखना है। लेकिन इससे जुड़े हुए कुछ जो महत्वपूर्ण बिंदु हो सकते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। जैसे अगर बात करें इस न्यूज़ की तो हिंदू सेना ने अजमेर में एक मुकदमा दायर कर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती दरगाह को शिव मंदिर घोषित करने की मांग की है। इस हिंदू सेना का दावा है कि ये जो दरगाह है ये एक प्राचीन मंदिर स्थल के खंडहर पर बनाया गया था। इस कदम से मुसलमानों में एक तरह से आक्रोश देखने को मिला है। जो मुस्लिम समुदाय है या जो यहाँ पर मानने वाले जो लोग हैं उनके बीच में एक तरह से देख सकते हैं कि नाराजगी देखने को मिली है और न्यायालय ने अधिकार क्षेत्र के मुद्दों के कारण इस पर अभी भी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पाया है और इस मामले की जो सुनवाई है इसे 10 अक्टूबर तक के लिए कह सकते हैं एक्सटेंड कर दिया है, टाल दिया है। तो इसकी अगली जो सुनवाई होगी वो 10 अक्टूबर को होनी है। इसी मामले में अगर हम देखें तो जो ओवैसी हैं, जो आईआईएम के अध्यक्ष हैं, इन्होंने खास तौर पे जो अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं किरण रिजिजू, उनसे भी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे हैं। इसमें अगर हम बात करें तो कोर्ट में जो याचिका दायर की गई है जिसमें ये कहा गया है कि ये जो Ajmer Sharif Dargah है, जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है, ये एक पहले कह सकते हैं कि यहाँ पर भगवान श्री संकट मोचन महादेव विराजमान मंदिर था और उसी के खंडहर पर इस दरगाह को निर्माण, इस दरगाह का निर्माण किया गया है। इस पर क्या है कि ओवैसी पूरी तरह से क्या है कि आ, कह सकते हैं कि नाराज हो गए और इन्होंने इसी कारण से देखें तो अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं उनके संदर्भ में पोस्ट किया और कई सारे प्रश्न इन्होंने उठाए, तो उस पर भी हम देखेंगे। तो देखिए, ओवैसी ने अपने पोस्ट में लिखा कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं ये भारतीय मुसलमानों के लिए मार्गदर्शक प्रकाश बने हुए हैं। उनकी दरगाह यकीनन मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली जो आध्यात्मिक जो भारत में जगह है या जो दुनिया में इस प्रकार की जो आध्यात्मिक जगह है उसमें जो मुस्लिम समुदाय है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर आता है। और उन्होंने Ajmer Sharif Dargah को मंदिर बताने पर अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं किरण रिजिजू, इनसे कई सारे प्रश्न पूछे हैं। उन प्रश्नों की भी थोड़ा सा चर्चा करें। ओवैसी ने प्रश्न पूछा है कि क्या आप 1955 के दरगाह ख्वाजा साहब अधिनियम और 1991 के जो पूजा स्थल अधिनियम है इसका समर्थन करेंगे, क्या आप इन कानूनों को लागू करेंगे? यही नहीं, ओवैसी ने कहा है कि 1955 के अधिनियम के तहत एक लोक सेवक मोदी सरकार के वक्फ विधेयक की प्रशंसा कर रहा, इस मुकदमे पर उनका क्या रुख है, उनका क्या स्टैंड है।
वक्फ विधेयक हमारे पूजा स्थलों को अतिक्रमण और अपवित्रता के लिए असुरक्षित बना देगा। ऐसे जो मुद्दे हैं इन पर ओवैसी ने प्रश्न पूछा है। अब देखिए, इसमें अगर कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की चर्चा करें तो सबसे जो बड़ा आरोप लगाया जा रहा है, जब से ये याचिका कोर्ट में दायर की गई तब से मुस्लिम समुदाय के द्वारा ये आरोप लगाया जा रहा है कि यह हमारी दरगाहों और मस्जिदों को निशाना बनाने की साजिश है, इसके तथ्य पर विचार किया जाना चाहिए। और इसी कारण से अभी तक जो अदालत है वो भी अभी पूरी तरह से ये नहीं तय कर पाया है कि याचिका को स्थानांतरित किया जा सकता है या फिर इसे एक्सेप्ट किया जाए। इस पर विचार किया जाए। याचिकाकर्ता के जो वकील शशि रंजन है, इनका ये कहना है, ये दावा भी है कि जो मुकदमा किया गया है, जो याचिका दायर किया गया है, ये ऐसे नहीं किया गया है, इसके लिए बाकायदा प्रमाणिक स्रोत भी रखे गए हैं और उन तथ्यों के आधार पर ही ये याचिका दायर किया गया है। याचिकाकर्ता ने मांग की है कि जो परिसर है ये पूरा, यहाँ सूफी जो दरगाह है इसको हटाया जाए। भारतीय जो पुरातत्व सर्वेक्षण है, जो एसआई है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसको वाराणसी में ज्ञानवापी सर्वेक्षण की तर्ज पर इस स्थल का भी पूरा सर्वे कराया जाए, सर्वेक्षण के निर्देश दिए जाए और उस स्थान पर एक शिव मंदिर का पुनर्निर्माण किया जाए। ये कह सकते हैं जो याचिका करता है उसका डिमांड है और इसी डिमांड के साथ याचिका यहाँ पर कोर्ट में दायर की गई है। थोड़ा सा मामले को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हिंदू सेना के जो उपाध्यक्ष हैं, जो गुप्ता हैं, उनके द्वारा अजमेर की एक सिविल अदालत में दायर मुकदमे में मांग की गई है कि ऐतिहासिक जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है उसको भगवान श्री संकट मोचन महादेव विराजमान मंदिर घोषित किया जाए, क्योंकि यह एक शिव मंदिर के स्थल पर बनाया गया दरगाह है। और इस मुकदमे से देश भर के जो मुसलमान हैं उनके बीच में आक्रोश फैल गया है। विभिन्न जो संगठन हैं और जो व्यक्ति हैं उन्होंने इसे समुदाय को निशाना बनाने और सांप्रदायिक विभाजन पैदा करने की जानबूझकर किया गया प्रयास करार दिया है। और इसी कारण से ये पूरा जो मामला है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। जो हिंदू सेना के जो अध्यक्ष हैं विष्णु गुप्ता, इन्होंने दीवानी न्यायाधीश की अदालत में दरगाह को मंदिर घोषित करने की मांग करने वाली याचिका दायर की थी। दावा भी किया था कि दरगाह जो है ये मंदिर के जो खंडहर है उन्हीं पर बनाया गया है और मांग की गई कि जिस अधिनियम के तहत दरगाह संचालित होती है उसे अमान्य घोषित कर दिया जाए, हिंदुओं को पूजा का अधिकार दिया जाए और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को उस स्थान का वैज्ञानिक सर्वेक्षण करने का दिशा निर्देश दिया जाए। यही नहीं, जो वादी है उसने ये दावा किया है कि उसने दो वर्षों तक लगातार इस मुद्दे पर या ये जो तथ्य जुड़े हुए हैं उन पर शोध किया है और उनके जो निष्कर्ष हैं कि वहाँ एक शिव मंदिर था जिसे मुस्लिम आक्रमणकारियों ने नष्ट कर दिया था, फिर एक वहाँ पर दरगाह बनाई गई थी।
उन्होंने बताया है कि दीवानी न्यायाधीश की अदालत ने कहा है कि इस मामले की सुनवाई करने से इनकार कर दिया है और कहा कि यह उनके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। मामले की जो अगली सुनवाई है वो 10 अक्टूबर तक के लिए टाल दी गई है और अब 10 अक्टूबर का इंतजार होगा कि इस पूरे याचिका पर आखिर कोर्ट क्या सुनवाई करता है, वहां कौन सी दलीलें प्रस्तुत की जा रही हैं, कौन से साक्ष्य याचिकाकर्ता के द्वारा यहां प्रस्तुत किए जाएंगे और दूसरे तरफ जो कह सकते हैं कि यहाँ पर जो दरगाह समिति है, जो कमेटी है, वो इसके पक्ष में क्या सबूत प्रस्तुत करती है। आने वाले समय में देखना है कि क्या अब ये जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो दरगाह है, क्या ये एक मंदिर घोषित कर दिया जाएगा, क्या इस पर आर्कियोलॉजी जो सर्वे ऑफ इंडिया है वो इस पर क्या सर्वेक्षण करती है, उसके क्या कह सकते हैं कि आने वाले समय में रिपोर्ट आते हैं। ये सारे अभी भी जो डिसीजन है ये गर्भ में है। थोड़ा सा ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य की बात कर ले तो देखिए, इसमें ये दावा किया गया है कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं ये मोहम्मद गोरी के साथ ही अजमेर आए हुए थे। गोरी ने, जिसने बारहवीं तेरहवीं सदी के अफगान शासक था, और इसने क्या है कि पृथ्वीराज चौहान की हत्या के बाद संकट मोचन महादेव मंदिर सहित कई सारे यहाँ के मंदिरों को कह सकते हैं कि नष्ट कर दिया था। हिंदू सेना ने किताबों और कथित साक्ष्य का हवाला देते हुए दावा किया है कि अजमेर जो दरगाह है इसके मुख्य प्रवेश द्वार की जो छत है, उसकी जो डिजाइन है वो हिंदू संरचना जैसा दिखता है और ऐतिहासिक अभिलेखों से पता चलता है कि इस जगह पर शिव मंदिर पहले विद्यमान था। ये बात कही गई है याचिकाकर्ता के द्वारा। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसके संदर्भ में प्रतिक्रिया आई क्या है। जैसा पहले हमने बताया कि जितने भी मुस्लिम समुदाय या यहाँ पर आने वाले जो लोग हैं, इसको मानने वाले दरगाह को जो लोग हैं, उन्होंने इस पर तीखी प्रतिक्रिया दी है और इन्हों इनके बीच में आक्रोश भी देखने को मिला है। तीखी प्रतिक्रिया देते हुए दरगाह के जो खादिम हैं, जो पुजारी हैं, इनके संगठन अंजुमन सैयद जादगान के सचिव सैयद सरवर चिश्ती ने बुधवार को कहा कि यह एक तुच्छ दावा है। ये क्या है कि ये एक तुच्छ दावा है और ख्वाजा गरीब नवाज की पवित्र दरगाह पर हमला है। इसने हिंदू और मुस्लिम दोनों ही धर्मावलंबियों की भावनाओं को गहरी ठेस पहुंचाई है। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के प्रति हमारी जो प्रतिबद्धता है उसको कायरता नहीं समझा जाना चाहिए। यही नहीं, जो असदुद्दीन ओवैसी है, इन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया से कहा है कि क्या यह वही दरगाह नहीं है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर साल उर्स के दौरान चादर भेजते रहे हैं। यह याचिका उपासना स्थल अधिनियम जो विशेष प्रावधान उन्नीस सौ इक्यानवे है उसका खुला उल्लंघन करती है। ये बात कही गई है आईआईएम के जो अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी हैं उनके द्वारा। यही नहीं, उनका ये भी कहना है कि ऐसी तुच्छ जो याचिकाएं हैं इनके पीछे के जो लोग हैं वो संगठन या अन्य जो पार्टियां हैं वो इसके पीछे खड़ी हैं। यह विभिन्न धर्मों से आने वाले सूफीवाद के अनुयायियों की गरिमा पर हमला है। यह देश की जो बहुलतावाद है और जो संविधान है उस पर भी हमला है। ये बात कहना है असदुद्दीन ओवैसी का।
All India Muslim Personal Law Board के प्रवक्ता सैयद जो कासिम रसूल इलियास हैं, इन्होंने कहा कि अजमेर दरगाह की स्थिति को चुनौती देने वाली जो याचिका है ये हमारी दरगाहों और मस्जिदों को निशाना बनाने की एक बड़ी साजिश का हिस्सा है, ये इनका कहना है। चलिए अब बात कर लेते हैं पूरे मुद्दे के केंद्र में जो है वो कौन है, तो वो है ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती। इनकी जो दरगाह है वो अजमेर में है। तो थोड़ा सा इनसे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हो सकते हैं उन पर चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, चिश्ती संप्रदाय में अजमेर के हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन सबसे लोकप्रिय संत हैं। इसी कारण से देखिए तो यहाँ पर साल में काफ़ी संख्या में लोग यहाँ पर दर्शन करने के लिए, अपनी मन्नत मांगने के लिए जाते हैं। ख्वाजा जो मोइनुद्दीन चिश्ती हैं, इनका जो जन्म है ये ग्यारह सौ इकतालीस बयालीस ईस्वी में ईरान के सिजिस्तान, जो आधुनिक सिजिस्तान है, वहीं पर हुआ था। ये चिश्तिया संप्रदाय के अनुयायी बन गए। चिश्ती जो है यानी मोइनुद्दीन जो चिश्ती है, ये बावन वर्ष की आयु में शेख उस्मान हरवानी से खिलाफत प्राप्त करने के बाद हज मक्का मदीना गए हुए थे। बाद में ख्वाजा जो मोइनुद्दीन चिश्ती हैं ये अजमेर में रहने लगे और यहीं पर खास तौर पे अपने जो अनुयायी हैं उन्हें उपदेश देने लगे। और चिश्ती जल्द ही स्थानीय जनता, गरीब लोगों और किसानों और दूर दूर से आए जो कुलीन लोग हैं उनको अपनी ओर आकर्षित करने में भी सफल रही। यही नहीं, सामान्य लोगों की अपेक्षा राजाओं का भी इन्होंने ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया। चिश्ती की दरगाह परिषद का जो निर्माण है ये इंडो इस्लामिक वास्तुकला शैली में किया गया, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। इसके शीर्ष पर रामपुर के नवाब हैदर अली खां के द्वारा भेंट किया गया स्वर्ण मुकुट रखा हुआ है तथा गुंबद पर कमल का फूल सुशोभित है। तो आर्ट एंड कल्चर के दृष्टिकोण से ये जितने भी तथ्य हैं ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। जो मोइनुद्दीन हसन चिश्ती हैं इनको ख्वाजा गरीब नवाजा यानी गरीबों का पोषक भी कहा जाता है। तो ये सारे तथ्य इनके बारे में थे। थोड़ा सा इनके द्वारा जो माना जाने वाला जो संप्रदाय है उसके बारे में देख लेते हैं। जो सूफी कह सकते हैं कि एक विचारधारा है, तो जो सूफी संप्रदाय है ये मोटे तौर पे दो भागों में डिवाइड की जाती है। पहला बासरा, यानी इसका मतलब होता है कि इस्लामी कानून का पालन करने वाला। दूसरा बेसरा, यानी वे जो इससे बधे नहीं थे। भारत में दोनों ही प्रकार के जो कह सकते हैं सूफी जो अलग अलग कह सकते हैं कि विचारधारा है ये प्रचलित है। ग्यारहवीं शताब्दी के बाद से बड़ी संख्या में सूफी भारत में बस गए। मूल रूप से अगर बात करें कि ये कहाँ से आए थे तो ये एशिया, मध्य एशिया से आए हुए थे और दिल्ली सल्तनत के शासनकाल के दौरान ये जो प्रक्रिया है ये पहले से और विकसित हुई, बढ़ी और मजबूत हुई। इनमें सबसे प्रभावशाली जो आदेश है वो चिश्ती सिलसिला था। इसमें अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जैसे कई सारे कह सकते हैं कि इसमें शिक्षक शामिल थे, उपदेश देने वाले शामिल थे। और इसमें अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, दिल्ली के ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया, गुलबर्गा के जो बंदनवाज जो गिसू दराज हैं और पंजाब के बाबा फरीद जैसे जो शिक्षक हैं, उनकी एक लंबी फेहरिस्त शामिल है। पूरे मुस्लिम जगत में अगर देखें तो सूफी संतों की मज़ारों पर तीर्थ यात्रा का प्रचलन है, इसे जियारत कहा जाता है। ये देखिए, पूरे मुस्लिम जगत में सूफी संतों की मज़ारों पर तीर्थ यात्रा का प्रचलन है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसे जियारत कहा जाता है। यह सूफियों की आध्यात्मिक कृपा पाने के लिए किया जाता है और इसे बरकत के नाम से जाना जाता है। ये सारे तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं। विभिन्न सामाजिक पृष्ठभूमि, वर्ग और विभिन्न पंथों के जो लोग हैं, ये सात शताब्दियों से अधिक समय से पांच महान चिश्ती संतों की दरगाहों पर आते रहते हैं। तो देखिए, जैसे अलग अलग धर्मों में देखें तो कई सारे कहें तो प्रथाएं बनाई गई हैं, वहाँ पर स्थल बनाए गए हैं जहाँ पर जो लोग जाते हैं दर्शन करते हैं, इसको बड़ा ही महत्व देते हैं। ठीक वैसे जैसे हिंदू धर्म में कहा जाता है कि कई सारे कह सकते हैं कि स्थल है जहाँ जाना शुभ माना जाता है, उनके कह सकते हैं कि मोक्ष के लिए अनिवार्य माना जाता है। ठीक वैसे क्या है कि इस मुस्लिम संप्रदाय में भी इस तरह की कुछ मान्यताएं दी गई हैं। ख्वाजा जो मोइनुद्दीन है, इनकी दरगाह सबसे अधिक पूजनीय दरगाह है और इसे लोकप्रिय रूप से गरीब नवाज के नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है गरीबों को सांत्वना देने वाला। और इसके अलावा जो सबसे प्रसिद्ध इसमें चिश्ती जो सिलसिला है उसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। इसके जो संस्थापक थे वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ही थे। चिश्ती संप्रदाय की जो स्थापना है वो ख्वाजा चिश्ती हेरात के पास नामक एक गांव में हुई थी। भारत में चिश्ती सिलसिले की जो स्थापना है वो इन्हीं के द्वारा की गई थी। चिश्ती जो थे ये ग्यारह सौ बानवे के आसपास मोहम्मद गोरी के आक्रमण के बाद भारत आए थे और उन्होंने अजमेर को अपनी शिक्षा या कह सकते हैं अपने उपदेशों को देने के लिए स्थल के रूप में चुना था। मोइनुद्दीन चिश्ती की प्रसिद्ध बारह सौ पैंतीस में उनकी मृत्यु के बाद बढ़ी थी, क्योंकि इसके बाद देखें जब ये मर गए तो इनका जो कह सकते हैं कि जो प्रभाव था वो और तेजी से बढ़ा। उनकी कब्र पर मोहम्मद तुगलक आया था, जिसके बाद मालवा के महमूद खिलजी ने पंद्रहवीं शताब्दी में मस्जिद और गुंबद का निर्माण कराया था। तो ये देखिए, ये भी तथ्य आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के बाद इस दरगाह का जो संरक्षण था वो चरम पर था, क्योंकि यहाँ पर खास तौर पे जो अकबर है इसने यहाँ पर संरक्षण प्रदान किया था। इसके कारण से यहाँ की महिमा या कहें यहाँ का जो प्रभाव है वो देश दुनिया में और तेजी से बढ़ा था। बात करें तो चिश्ती जो है ये खास तौर पे कुछ बातों में विश्वास करते थे, जैसे प्रेम, ईश्वर और व्यक्तिगत आत्मा के बीच में जो बंधन है। दूसरा, विभिन्न धर्मों के लोगों के बीच में सहिष्णुता पर ये विश्वास करते थे। शिष्यों को उनकी धार्मिक मान्यताओं के बावजूद स्वीकार करना, सभी के प्रति परोपकार का भाव और हिंदू और जैन योगियों के साथ संबंध के साथ सरल भाषा का ये प्रयोग करने पर खास तौर पे बल देते थे। अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण दो चीजें और आपके लिए हैं।
दो अधिनियम है, पहला जो है वो दरगाह ख्वाजा साहब अधिनियम 1955 है, जिसके बारे में खास तौर पे जो आईआईएम के जो अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी हैं उन्होंने अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री हैं उनसे प्रश्न पूछे हैं कि क्या ये जो अधिनियम बने हैं क्या इनका पालन किया जाएगा। जैसे उसमें पहला जो है वो दरगाह ख्वाजा साहब अधिनियम 1955 है। तो थोड़ा सा इसके महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं उन पर हम चर्चा कर लेते हैं। अधिनियम को दरगाह ख्वाजा साहब अजमेर के प्रशासन और प्रबंधन को विनियमित करने के लिए बनाया गया था। अधिनियम में दरगाह के प्रबंधन के लिए एक समिति की स्थापना का प्रावधान है और समिति की शक्तियों और कार्यों को निर्धारित किया गया है। यानी इसमें यह दिया गया है कि क्या इसके अधिकार हैं, क्या ड्यूटीज हैं, ये दोनों बातें कही गई हैं। सीमित दरगाह और उसकी संपत्तियों के रखरखाव, धार्मिक समारोहों के उचित संचालन को सुनिश्चित करने और दरगाह के धन के प्रबंधन के लिए भी जिम्मेदारी दी गई है। और अधिनियम में समिति के सदस्यों को नियुक्ति की प्रक्रिया और उनकी सेवा की शर्तों का भी खास तौर पर उल्लेख किया गया है। इसके अतिरिक्त अधिनियम में दरगाह को अतिक्रमण और अनाधिकृत कब्जे से बचाने का भी प्रावधान दिया गया। तो ये जो अंतिम बिंदु है ये इसी से जुड़ा हुआ है। जो ये कह सकते हैं कि जो कहा जा रहा है कि यहाँ पर कोर्ट में याचिका दायर की गई है कि ये जो यहाँ पर अजमेर शरीफ जो दरगाह है ये दरगाह न होकर बल्कि यहाँ पर संकट मोचन महादेव विराजमान का मंदिर है। तो ये अंतिम वाला पॉइंट इससे जुड़ा हुआ है। अब इसके साथ एक दूसरा अधिनियम है जिसे हम पूजा या उपासना स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे कहते हैं। तो इसके प्रमुख प्रावधानों पर संक्षिप्त रूप से बात करें तो इस अधिनियम को उन्नीस सौ इक्यानवे में तत्कालीन जो प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे उनकी अगुवाई वाली कांग्रेस सरकार के कार्यकाल में प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट यानी पूजा स्थल कानून पारित हुआ था। इसे स्पेशल प्रोविजन के तहत बनाया गया था। कुछ खास मुद्दों को ध्यान में रखते हुए इस अधिनियम का निर्माण किया गया था। इस कानून के मुताबिक 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में जिस भी धर्म का जो पूजा स्थल था उसे किसी दूसरे धर्म के पूजा स्थल में बदला नहीं जा सकता। देखिए ये महत्वपूर्ण बिंदु है। कब से बात हो रही है तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जिस भी धर्म का अगर कोई पूजा स्थल है तो उसे बाद में किसी दूसरे धर्म के स्थल से बदला नहीं जा सकता, रिप्लेस नहीं किया जा सकता। अगर कोई ऐसा करने का प्रयास करता है तो उसके लिए दंड का भी प्रावधान दिया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि उसे तीन वर्ष तक की जेल हो सकती है, जुर्माना हो सकता है और ये दोनों भी हो सकता है। और अगर संगीन अपराध माना गया तो इससे भी कठिन सजा दी जा सकती है। ये कोर्ट के ऊपर निर्भर करेगा। इसके अलावा अगर इस अधिनियम के प्रावधानों की बात करें तो इस कानून में यह भी प्रावधान है कि दूसरे धर्म के कब्जे के सबूत मिलने पर भी कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। हालांकि अयोध्या में राम मंदिर के मामले में इसके दायरे से बाहर रखा गया था, उसके बारे में भी हम देख लेंगे कि आखिर क्यों बाहर रखा गया था।
अगर राम मंदिर मामले को हम देखें तो इस कानून के दायरे से बाहर रखने के लिए ये दलील दी गई थी कि ये जो राम मंदिर का जो मामला है ये क्या है कि कोर्ट में ब्रिटिश शासन काल से कोर्ट में फंसा हुआ है, इसीलिए राम मंदिर पर कोर्ट के फैसले में ये कानून आड़े नहीं आ सकता। तो ये तर्क दिया गया था। अयोध्या विवाद पर फैसला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने खुद टिप्पणी की थी कि पुराने विवादों को उठाने और नए संघर्षों को जन्म देने के लिए इतिहास की परतों को खोलना ठीक नहीं है। लेकिन इसके बावजूद जो ज्ञानवापी है, मथुरा का शाही ईदगाह मस्जिद है या इस तरह के जो विभिन्न देश के मामले हैं वो फिर से एक बार कोर्ट में पहुंच रहे हैं। तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है अधिनियम आपके लिए। इसके अलावा ये जो कानून है ये 1990 के दशक में तब लाया गया जब देश भर में राम मंदिर आंदोलन जोरों पर था। यही नहीं, अयोध्या का जो राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का विवाद था ये पहले से ही कोर्ट में था, इसीलिए उन्नीस सौ इक्यानवे में कानून में इसे छूट दे दी गई थी और बाकी जगहों पर सांप्रदायिक सद्भाव खराब न हो इसलिए यह कानून बना दिया गया था। इस कानून में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की डेट कट ऑफ के तौर पर तय कर दी गई। बाद में देखें तो इस अधिनियम पर भी कई सारे प्रश्न खड़ा किए गए हैं, जिसके संदर्भ में देखें तो ये कहा गया है कि 2023 में कुछ क्लाज इसमें जोड़े जाएंगे, कुछ सुधार किए जाएंगे। अब आने वाले समय में देखना है कि आखिर जो ये मामला कोर्ट में गया है कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ये दरगाह नहीं है बल्कि क्या है कि यहाँ पर प्राचीन कह सकते हैं कि महादेव का मंदिर रहा है और इस कारण से यहाँ पर जो दावा किया जा रहा है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यहाँ पर सर्वेक्षण करे और ये बताए कि क्या ये तथ्य सही है। अब आने वाले समय में देखना है कि कोर्ट इस पर क्या कार्रवाई करता है, क्या आदेश देता है और आने वाले समय में क्या तथ्य प्रकाश में आते हैं। तो ये सारे कह सकते हैं कि जिज्ञासा का विषय है और आने वाले समय में ये सारे तथ्य हमारे सामने देखने को मिल सकते हैं। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए मुद्दे के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।